आज हम बात करेंगे इस वीडियो में Africa देश कांगो में दुनिया का सबसे अलग चुकुरो नाम के स्कूटर की। अमेरिका, लंदन, फ्रांस की साइंटिस्ट भी इस स्कूटर की सराहना कर चुके हैं। ये स्कूटर कम से कम आठ सौ किलोग्राम वजन साथ लेकर चल सकता है और तकरीबन तीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलता है। अब आप यह सोच रहे होंगे कि हम आपको इसके बारे में क्यों बता रहे हैं, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि ये चकुरो स्कूटर बिना इंजन का चलता है। जी हाँ, इसमें कोई इंजन नहीं है और ना ही कोई पेट्रोल डीजल का खर्चा। अब हम आपको बता दें कि बिना इंजन का कैसे चलता है। कांगो में पैदा होने वाली एक खास लकड़ी से इसे बनाया जाता है। इसके टायर गाड़ियों के ख़राब टायरों को काट कर फिर लकड़ी के ऊपर इस रबर को चढ़ाया जाता है। इसके सामने का पहिया थोड़ा बड़ा होता है और पिछले वाला पहिया थोड़ा उससे छोटा होता है और पिछले पहिए में एक रबड़ लगी होती है जिससे पैर के सहारे ब्रेक लगाया जाता है। इसके हैंडल के नीचे एक सॉकर लगाया गया है और इस सॉकर को चालक झटके मार के चलाता है, जिससे स्कूटर काफ़ी रफ्तार पकड़ लेता है। कहीं उबड़ खाबड़ या ऊंचाई वाले इलाकों में इसे पैदल भी खींचना पड़ता है, लेकिन जैसे ही प्लेन रोड आता है तो ड्राइवर इस पर खड़े होकर हैंडल को नीचे की ओर झटका लगाते हैं, जिससे काफ़ी स्पीड पकड़ लेता है। हमारी भाषा में कहा जाए तो ये बिल्कुल देसी जुगाड़ है।
हमको सिखा रिया है।
दो हज़ार नौ में राष्ट्रपति जोसेफ कबीला ने कांगो की राजधानी गोमा में चकुरो स्कूटर का स्टैचू बनवाया था। यह स्टैचू यहाँ लोगों की कड़ी मेहनत का निशान माना जाता है। दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।